Hello friends, welcome to my channel. आज हम idli बनाएँगे। अगर मेरा video आपको अच्छा लगे, रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे video का लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए, ये फ्री है। इसी तरीके से idli बनाने से बहुत soft, बहुत स्पंजी बना बनता है। आप एक बार ऐसे बनाइए। इसके लिए हम यहाँ पे लिए हैं एक कप उड़द दाल, चार कप चावल, हाफ कप साबूदाना और वन बाई फोर टीस्पून मेथी दाना। अभी चलिए सारे चीज़ को हम अच्छे से धो लेंगे और इसको पानी में पाँच छः घंटा के लिए भिगा देंगे। अभी हम सारे चीज़ को अच्छे से धो लिए हैं और इसको अलग-अलग बर्तन में भिगा दिए हैं। अभी हम चावल में मेथी दाना को डाल देंगे। अभी हम इसको पाँच से छः घंटा के लिए भिगा देंगे। अभी पाँच से छः घंटा हो गया है, सारे चीज़ अच्छे से भीग गया है। अभी हम इसको मिक्सर जार में पीस लेंगे। अभी हम चावल को पीस लेते हैं। अभी हम इसमें टू टेबल स्पून पानी डाल देंगे। और चावल का फाइन पेस्ट आपको बनाना है। देखिए चावल को हम पीस लिए हैं। अभी साबूदाना से पानी अच्छे से निकाल देंगे और चावल में डाल देंगे। और अभी हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। इसका भी फाइन पेस्ट बनाना है आपको। देखिए ऐसे ही बनाना है, एकदम फाइन पेस्ट बनाना है आपको। अभी हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल देंगे। अभी इसको दूसरे बर्तन में निकाल दिए हैं। अभी उड़द दाल को ऐसे ही मिक्सचर जार में फाइन पेस्ट बना लेंगे इसका। अभी हम इसमें टू टेबल स्पून पानी डाल देंगे। देखिए इसका भी पेस्ट हम बना लिए हैं। ऐसे ही फाइन पेस्ट आपको बनाना है। अभी इसको हम बर्तन में निकाल देते हैं। चावल का जो पेस्ट है इसी में हम निकाल देंगे। ऐसे ही बनाना है। देखिए और इसको अच्छे से मिला दीजिए। ठंडा का दिन में किसी गर्म जगह पे आप रख दीजिए, जल्दी हो जाएगा। तो अभी हम इसको सात से आठ घंटे के लिए रख देंगे। अभी इसको कवर करके सात से आठ घंटे के लिए हम रख लेंगे। देखिए, अभी सात से आठ घंटा हो गया है। देखिए कितने अच्छे से फूल गया है ये। अभी हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। अभी हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। आप अपने स्वाद के हिसाब से नमक डालिए। नमक को अच्छे से मिलाने के बाद अभी हम इसमें इसे idli बनाएँगे। बटर ठीक रहेगा इतना ही। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, वन टेबल स्पून, ज़्यादा नहीं डालना है। वन टेबल स्पून पानी डाल दीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। हम idli के स्टैंड में ऑयल लगा दिए हैं। अभी हम सारे idli के स्टैंड में डाल दिए हैं। अभी हम इसको पानी गर्म होने के बाद एक के बाद एक रखेंगे। अभी हम इसको कवर करके 10 से 12 मिनट के लिए पकाएँगे और इसके बाद चेक करेंगे। टाइम आप अपने हिसाब से सेट कीजिए। अभी 10 से 12 मिनट हो गया है, ये अच्छे से हो गया है। चलिए अभी हम इसको चेक करते हैं। 10 से 12 मिनट के बाद अभी इसको चेक करेंगे। एक स्पून ले लीजिए, इसमें डालेंगे। देखिए ये एकदम क्लीन निकल आया है। अभी ये हो गया है। अभी हम इसको निकाल देते हैं। निकालने के बाद एक बड़ा सा बर्तन ले लीजिए। अभी हम इसमें पानी डालेंगे जिससे idli अच्छे से निकल आएगा। अभी ठंडा पानी डालने के बाद हम इसको रेस्ट के लिए एक दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। अभी दो से तीन मिनट हो गया है। अभी हम इस, इसमें से idli निकालेंगे। ये बहुत अच्छे से निकल आएगा। देखिए बिल्कुल नहीं चिपकेगा नीचे। देखिए कितने अच्छे से निकल आया है। ऐसा करके अभी हम सारे निकाल देंगे। देखिए ऐसे करके अभी हम सारे idli निकाल दिए हैं। idli कितना soft, कितना स्पंजी हुआ है देखिए। आप एक बार ऐसे बनाइए idli. अगर मेरा video आपको अच्छा लगे, मेरे video को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you for watching.